अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। nosheen multani चैनल पे वेलकम हो गया। जानी जान की टोटीज़, छोटी मत, पतली मोटी सुक्की, सबको बहुत सारा प्यार, जितनी भी मेरी प्यारी सी बहनें हैं। और जी जनाब, मैं भी पतले होने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कल मैंने मिठाइयों का, मैं कहती हूँ, अंबार लगा दिया। पंजीरी मंगवाई थी मैंने ऑनलाइन, यहाँ झंग से, जो है हमारे पास ही है झंग, सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है। तो खैर वहाँ से झंग से हम लोगों ने पंजीरी ऑनलाइन मंगवाई, बहुत ज़बरदस्त थी, अल जन्नत वालों की थी, मैंने वो खा ली है। फिर एक सिस्टर है हमारी बड़ी प्यारी सी सब्सक्राइबर, उनके लिए मैं मिठाई का टोकरा, टोकरा नहीं टोकरी, छोटी सी छोटी सी मिठाई है, वो मिठाई थोड़ी सी मैं बच्चे की खुशखबरी आई थी, चलो मैंने कहा चलो मेरे पास ही है, मैं वो आती हूँ है। मैं वहाँ पे गई तो वहाँ पे भी मिठाई खा ली। फिर हस्बैंड ने जब उनके लिए मिठाई ली तो अपने घर के लिए भी एक किलो पूरा जलेबियों का ले लिया, गर्मा गर्म कड़कती हुई जलेबियाँ वो खा ली। और मैं चार दिन से हर्बल टी पी रही थी, मेरे हस्बैंड ने मुझे बना के दी, काफ़ी रेसिपी उसकी पूछ रहे हैं यार, मैं लंबी चौड़ी वो लिस्ट है, मैं कैसे बताऊँ, ढेर सारा उनका है। खैर मेरे हस्बैंड ऑनलाइन काम करते थे इसका, अभी इस मेडिसिन का नहीं कर रहे। वो मैंने स्टार्ट की अच्छी खासी, अपने आप को थोड़ा सा मैंने कहा थोड़ा सा सेट कर ले, हैं आ करके बैठी होती थी। लेकिन खैर मुझे थोड़ा सा फील भी हुआ, रात अफशां कह रही थी कि मैं तुम, तुम्हारी तारीफ़ करने लगी थी, जो ऐसे होके बैठती थी ना, थोड़ा सा फील हो रहा है। तो मैंने कहा बहन ना ही करना तारीफ़, मेरे साथ आज ये ट्रेजडी हुई है, मैंने इतनी चीज़ें खा ली आज, मिठा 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 मिठा, तो दिल करे मैं आप ही मिठी मिठी बन जावा है। खैर बहुत मज़ा आया गर्म जलेबियाँ खा के, और पंजीरी खाई और मिठाई खाई। और जनाब <clears throat> रात सहेलियाँ लाइफ में काफ़ी फिर मुझे छेड़ा छाड़ी भी कर रही थी कि नोशी बस कर दे, बस कर दे, थोड़ा ध्यान दे। देखो थोड़ा सा मैं ध्यान दे दूँ ना सच्ची में, अगर सीरियस होके, फिर मैं अपने आप को कंट्रोल कर लेती हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हो जाती हूँ, कपड़े पहले वाले आना शुरू हो जाते हैं, पहनना शुरू हो जाती हूँ। लेकिन लेकिन मैंने इतने अरसे मैंने डाइट की, अपना फिट फाट जिस्म को रखा, उसके बाद जो है आ, अब मुझे ना चस्का पड़ गया खाना खाने का, चीज़ें खाने का, अब मैं खाती हूँ। मैंने बहुत टाइम चीज़ों को इग्नोर किया है। अब ना मेरे मुझे मुझे दिल करता है खाऊं पीऊँ, ज़िंदगी का कोई पता नहीं ना, नोशी खा पी लै, जनाजा तो चुकना हमसाया या रिश्तेदारां ने ते कोई नहीं है, आ, मतलब दुनिया की नेमतें अल्लाह ताला ने दी है, खाओ, लेकिन खैर अपना भी मजाक नहीं बनवाओ मोटे होके। खैर इसके साथ ही अभी हम अपना रिएक्शन शुरू करते हैं। उससे पहले पहले एक बड़ी प्यारी सी जो है, मैं इसको क्या कहूँ, आयत कह दूँ, है बड़ी प्यारी सी चीज़ है। मैंने कहा किसी को शिद्दत से आ, किसी को शिद्दत से चाहने से क्या वो मिल जाता है, तो जवाब आया वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। बेशक जी, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। बड़ी प्यारी आयत है, मुझे दिल को छू गई। और लोग किसी का बुरा बहुत चाहते हैं लेकिन वो चाह नहीं सकते, ये याद रखें। इसलिए ही इतना बड़ा लफ्ज़ है ये, लेकिन लोगों को ना समझ नहीं आता। मतलब ये है मकाफ़ात अमल, किसी के साथ बुरा करोगे आपके साथ लौट के किसी ना किसी तरीके से घूम घुमा के आता ज़रूर है। और मैंने तो हमेशा ज़िंदगी में धोखे ही खाए हैं, लेकिन दिल छोटा या बुरा नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं आगे का सोचती हूँ, मैं पीछे फिर मुड़ के नहीं देखती। क्योंकि बाद में एक आध दफ़ा मैंने थोड़ा सा पीछे मुड़ के एक दो लोगों का हाल चाल पूछा, हाल सुनाओ सजना की हाल चाल है, तो बहुत बुरे हालात थे उनके, अल्लाह माफ़ करे, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। तो खैर उनके हालात बहुत ही माड़े थे। मैं क्या चल ठीक है नौशी, फिर अगे अपना ध्यान दे, फिर अपना अगले ध्यान रखा और मैं चल पड़ी। मैं ये कह रही हूँ कि जो लोग आपका साथ छोड़ देते हैं बुरे टाइम में और ये समझते हैं कि ये तो बंदी या बंदा रुल चुका है, ख़त्म हो चुका है, इससे तो जान छुड़ाओ, हम अपना रास्ता लेते हैं क्योंकि इसका तो बेड़ा तर तर नहीं रहा, डबो रहा है। लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी होती है, अगले बंदे की भी नीयत को मुराद होती है और वो आगे की तरफ चल पड़ता है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा सितारा की तरफ कि जैसे उसके हालात थोड़े से माइटी के हिसाब से थोड़े से ख़राब होने लगे थे, तो काफ़ी लोगों ने कहा कि भाई इसका तो हो गया ठप माहौल सारा, इसका ये वाईटी कैरियर ख़राब हो गया, तो हम तो भाई साइड से हो जाते हैं हैं। लेकिन बाद में वो बंदी खड़ी रही और हम लोग भी खड़े रहे। हमने कहा नहीं, इसको डूबने नहीं देना बहन, ये अच्छी बच्ची है। पहले ही इतने बहुत ज़्यादा गम देखे हैं, ट्रेजिडीज़ देखी हैं अपनी लाइफ में, कहीं ना कहीं हम लोगों ने भी अपनी लाइफ में इस तरह की चीज़ें देखी हैं, महरूमियाँ कह लें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बातें भी सुनी थी। तो खैर अल्लाह के हुक्म से आज देखें वो बंदी फिर अपने काम पे ध्यान दे रही हैं और अब तो उनके व्लॉग भी मज़ीद अच्छे होना शुरू हो गए हैं। ये चीज़ ऐसी होती रहती है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे होता रहता है। अच्छा जी, मैंने कल शाम को जो है एक रिएक्शन दिया था और उसके बाद जो है ना काफ़ी सिस्टर ने मुझे तनकीद की कि एक बंदी आपको इतना बुरा कह रही है, बस दुआओं वाली बातें कर रही है कि तुम्हारी बेटियों के साथ ऐसा हो, फलाना हो, ढींगना हो, आपने ऐसा कुछ नहीं बोला, उसके बावजूद वो बंदी आपको इतना बुरा बोल गई। नजमा की बात कर रही हूँ। मैंने हालांकि एक्सक्यूज़ भी किया था कि अगर आपके लिए कोई मुझे कोई गलत या गंदा कमेंट आया, मैंने उसको हार्ट दिया है, आपको बुरा लग गया तो मैं माजरत चाहती हूँ। ये बड़ा लफ्ज़ होता है, बहुत बड़ा, इसके लिए भी आपका ज़मीर होना ज़रूरी है, वरना जो <laughs> कुछ लोग ऐसे भी होते हैं उल्टा उठा उठा के फिर मारते हैं। खैर यहाँ पे जो है बुरा मना जाते हैं कि भाई तुमने ऐसा क्यों कहा। तो ये मेरा बड़ापन कह लें या मेरी आजिज़ी कह लें कि मैं ऐसा ही कहती हूँ। पता है क्या, दुनिया में ज़िंदा है ना तो माजरत हो जाती है, आ, लेकिन अगर दुनिया से बंदा चला जाए ना तो गलती, गुस्ताखी, कोताही, मुंह से किए हुए अल्फाज अगर आपने ऐसे बोल दिए हैं ना तो अगले बंदे को चुभे हैं या बुरे लगे हैं, तो एक बंदा गलत है उसको तो आप सुधारने के लिए करते हो, एक बंदा जो है आ, शायद इस काबिल नहीं है उसको आप कह रहे हो, तो फिर वो गुनाह में, गुनाह के भी ज़ुमरे में आता है। जैसे कि अब सितारा को रात दिन ये लोग बुरा भला अभी भी कह रहे होते हैं, अभी भी बोल रहे होते हैं, बहुत गंदा बोल रहे होते हैं, उसके नाम बिगाड़ बिगाड़ के उसको बुरा भला बोल रहे होते हैं। तो यार ये गुनाह के ज़ुमरे में चीज़ें आती हैं। एक बंदी को पता ही नहीं है, वो घर में बैठी अपने बच्चों के साथ रोटी खा रही है, हस्बैंड के साथ हंस रही है, खेल रही है, माँ के साथ बैठी है। माँ से याद आया, माँ जी ने है हमारा नाम लिया था कि नौशीन थी या आमना थी, पता नहीं कौन थी, और तुम्हारे बालों की बड़ी तारीफ़ कर रही थी। मैंने भी की थी, आमना भी, आमना ने भी की थी, लेकिन मैं थोड़ी सी बढ़ चढ़ के करती हूँ। मुझे सच्ची में बड़ी प्यारी लगी आयत, चुम्मा प्यारा सा। तो आ, बहुत क्यूटी लग रही थी, क्यूटी पाई लग रही थी माशाल्लाह। अल्लाह ज़िंदगी दे, नज़र बद से बचाए अल्लाह पाक। मैं जब गई थी मुझे बहुत प्यार दे रही थी आयत, <laughs> आयत तो मेरी गोदी में आके बैठ रही थी, मुझे बड़ा अच्छा लगा। तो खैर यहाँ पे जो है यही कहूँगी कि माँ जी को जो है वो माँ जी के साथ बैठी हैं, वो खाना खा रही हैं, लेकिन उस बंदी को पता ही नहीं है। कुछ हेटर बैठे होते हैं अपना चौकड़ा बना के हैं लाइवों में और बुरा भला बोली जा रहे होते हैं, तो वो गुनाह के ज़ुमरे में आता है। तो जब तक वो बंदी खुद नहीं माफ़ करेगी, अल्लाह ताला कहेगा तुमने ये अल्फाज बोले थे, तुमने अदा किए थे। तो हम जो है हम हमारे जो पढ़ने और सुनने में आया कि हमारे एक कंधे पे जो है दाएं हाथ के कंधे पे जो है एक फ़रिश्ता है और बाएं हाथ के कंधे पे भी एक फ़रिश्ता है। तो आ, वो आपकी एक फ़रिश्ता नेकी लिख रहा होता है, एक फ़रिश्ता जो है आपके गुनाहों की तादाद लिख रहा होता है। तो कोशिश करें अच्छे अच्छे अल्फाज बोलें। यहाँ पे जो है <clears throat> आ, मैं बात करूँगी दो तीन ऐसे पॉइंट हैं उन पे कि हाँ नाना नाना साहिबा पे मैं बात करूँगी। देखें इतने सारे बीच में मिक्सअप होता है, लिखा हुआ था, मैं उसमें से ढूंढ रही, मैंने लिखा कहाँ पे है <laughs> लिखा कहाँ पे है मैंने। अच्छा जी, मैं अब सब्र करती हूँ, ये नाना की बात कर रही हूँ, जवाब नहीं देती। देखा मेरे भाई ने भी देख लिया लो, और लोग भी उनकी सच्चाइयाँ और लोगों की भी सच्चाइयाँ सामने आ रही हैं। मैं एक महीने बाद खुशखबरी दूंगी। अच्छा जी, ये बंदी खुशखबरी क्या देना चाह रही है? क्या नन्ना काका चुन्ना मुन्ना आने वाला है क्या? <laughs> क्या ये फिर कहीं बाहर जा रही है? अगर ये क्या खुशखबरी देने वाली है, कौन सी खुशखबरी है? हम्म, दसी ना ज़रा नाना। अच्छा जी, यहाँ पे जो है <clears throat> आ, शायद कहीं जा रही होगी। मैंने कुछ टाइम सब्र किया, कहती है कुछ लोगों की सच्चाइयाँ सामने आना शुरू हो गई। भाई पता नहीं कब आपने सब्र किया है, जवाब तो अक्सर मुंह तोड़ दे देती हैं आप और फ़ौरन मिनट से पहले आप जवाब देती हैं। और कहती हैं कि मैंने सब्र किया और देखो लोगों के सामने मेरे घर लोग आ आके लोगों की सच्चाइयाँ मुझे दिखाते हैं, बताते हैं, इतना बुरा हो रहा है उन लोगों के साथ। लेकिन खैर मैं बता के सब्र नहीं करूँगी <laughs> लेकिन मैं सब्र ज़रूर करूँगी। और कुछ लोगों ने कहा कि आप पाकिस्तान में जो है लोग ऐसे ही हैं, एक दूसरे से जलते कुड़ते मरते हैं और पैसों के लिए, चंद पैसों के लिए। तो कहती है देखिए जी, एक बंदा अगर गलत हो तो पूरा पाकिस्तान नहीं गलत हो जाता। अगर एक मुसलमान कोई गलती करता है तो उस पर इस्लाम को आप गलत नहीं कह सकते या मुसलमान को गलत नहीं कह सकते। वो मैं ही अगर गलती कर रही हूँ तो उसकी ज़िम्मेदार मैं हूँ। पहली बार थोड़ी सी समझदारी वाली बात की है इस बंदी ने, शायद अब तो ठोकरे खा खा के अकल आती जा रही है, या इस बंदी ने बादामों का एक पोटला ले लिया है और उन पोटलों से जो है वो अपना दिमाग बादाम खा खा के दिमाग अपना सेट कर रही है, थोड़ा थोड़ा बोलना शुरू हो गई, थोड़ा सा सही बोलना शुरू हो गई। बाकी बीच में से लोग सवाल जवाब कर रहे थे, लाइव आई थी ये बंदी और उसमें कुछ इस तरह की बातें की। फिर कहती अच्छा मुझे एमरजेंसी कॉल आ रही है, फिर मैं जो है फिर आऊँगी। और अपने भाई को जाते जाते टॉन्ट ज़रूर मार के गई है। देखा सच्चाइयाँ आना लोगों की शुरू हो चुकी हैं। अच्छा, सब्र तो खैर आपने नहीं किया, आपने पिछले दिनों एक बंदे से वॉइस दे के और उसको तोड़ मरोड़ के अपने गालियाँ खाला को दिलवाई हैं, मरियम को भी दिलवाई हैं और लोगों को भी दिलवाई हैं। तो ये आपने क्रिएट किया हुआ बंदा जो रखा हुआ था उसको जो है वॉइस दे के, ये देखें ये ये कोई अच्छा अमल नहीं है, ये बुरा अमल है। बैठे बैठे हमें वॉइस से निकाल देना, हमें चीज़ें निकाल देना, बात जो है हो सकता है वो जो सितारा ने बोली थी या साजिद भाई ने कहा था कि देखिए जी आप पे ही खुद ही लोग अब खुद ही एक्सपोज होना शुरू हो गया, खुद ही लोगों की चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं, तो उस उस चीज़ को इन्होंने माइंड कर लिया और फ़ौरन से वो इसको ही उठाई, उसको तरोड़ मरोड़ के देसी साहब को दे दी और गालियाँ दिलवाई थी। तो वो सब्र नहीं था मेरी जान, वो सब्र नहीं था, वो वार था, वार मनागण नागण वो वाला वार था। और अपनी खाला को अच्छी खासी लंबी चौड़ी गालियाँ पढ़वाई आपने और मरियम को भी साथ साथ पढ़वाई। अच्छा जी, यहाँ पे जो है आ, हम बात करेंगे आप लोगों की जनाब, आप लोगों की बेटियां हैं, आप लोग हम पे बोलते हैं आ, थम के रहो, तो ये नजमा साहिबा हम लोगों को कह रही है मरियम को और मुझे कि तुम लोग ना हमें टोंट मारते हो, हमारे पे बात करते हो। तो देखिए जी आप पे कोई बात नहीं करता। जब बच्चों वाली वो थंबनेल मैंने लगाई थी, मुझे लगता है आपको वो वाला गुस्सा आया है और आप कह रही थी कि भाई सराइकी बहन है आप, आप तो थोड़ा सा लिहाज कर लें। देखिए मैं लिहाज में ही रह के बात करती हूँ, कभी किसी को बददुआएँ नहीं देती, कभी किसी को हार्श वर्ड यूज़ नहीं करती कि मेरी वजह से किसी की दिल आज़ारी हो जाए, दुख हो जाए। मैं तो आप ही मैं तो आप पड़ोला सा बंदा हूँ, मैंने किसी को क्या बुरा कहना है, किसी को बुरा बोल के मैंने अपने सर लेना है ना बाबा ना, मैं बुरा नहीं बोलती, कोशिश करती हूँ अच्छे अंदाज से बात करूँ। हाँ आपके थंबनेल मुझे बुरा लगा था, आपने जहाँ बच्चों की फ़ोटो लगाई हुई थी, लानत लिखा हुआ था ऐसी औलाद पे, वो हालांकि आपने अपने पे लिखा हुआ था मुझे पता है, लेकिन वो बच्चों के मुंह के ऊपर लिखा हुआ आ रहा था ना, तो अब अननोन लोग हैं, ये वाइट ही है, ये बूस्ट होती हैं चीज़ें, तो जो अननोन बंदा था देखेगा कहेगा है ये बच्चों की फ़ोटो के ऊपर लानत लिखा हुआ है औलाद का, तो वो बड़ा बुरा असर पड़ रहा था, बहुत बैड लग रहा था। वो फिर आपकी नंद के बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, उनका क्या लेना देना ऐसी कंट्रोवर्सी में चीज़ों में। बड़े प्यारे से बच्चे हैं, अल्लाह उनके नसीब अच्छे करे, आपके बच्चों के नसीब अच्छे करे, आपके बच्चों के लिए बड़ी अच्छी अच्छी दुआएं निकलती हैं हमारे दिल से। ऐसा नहीं है, ये नहीं कि आपकी अगर कोई गलती है तो हम बच्चों को बुरा भला कहना शुरू कर दें, हम तो हेटरों को भी रोकते हैं। लेकिन मैं बाजी एक हमारी सिस्टर है, उनकी भी मैं रिएक्शन देख रही थी, तो उन्होंने भी यही सवाल उठाया। उन्होंने कहा देखें अगर ये वाले अल्फाज आप इनको बोल रही हैं, मरियम को और नौशीन को जो है आप आड़े हाथों लेके रिएक्शन दे रही हैं, तो आप आपके ऊपर तो उन्होंने नहीं बोला ना, वो एक अदर पर्सन है, अदर पार्टी है, अदर औरत है, वो औरत है जो कि आपकी सास को गंदी वाली बददुआएं देती है, दिल से बददुआएं देती है, आपकी नंद, प्यारी नंद को बददुआएं देती है, तो आपने उधर तो कोई ऐसा रिएक्ट नहीं किया, उसको बचाने के लिए आप आई हैं, उसको बचाने के लिए आई हैं, आपकी वो बहन नहीं थी, आप रिएक्शन ही ना दें, दफ़ा दूर, आप ही आपस में नबेड़ें, बात ख़त्म करें। लेकिन इधर आप आ गई हैं एक दो कमेंट को लेके, भाई मुझे कमेंट आ रहे थे तो मैं उनको जो है क्लियर करने आई हूँ कि वो मेरी बाजी नहीं है, मेरी बाजी वाईटी से आउट है। तो भाई अगर वो नहीं है आप आराम से भी कह सकती हैं, लेकिन इसमें जो है आपके ऊपर तो किसी ने ये इस तरह का रिएक्ट नहीं किया या रिएक्शन नहीं दिया। खैर यहाँ पे जो है वाकई ही मैं ऐसे ही कहूँगी कि जब इनकी नंद को, इनके बच्चों को या इनकी आ, सास अम्मी जो हैं उनको गालियाँ जब दी दी जा रही होती हैं तो कभी भी इस तरह का इन्होंने रिएक्शन नहीं दिया, सवाए आड़े हाथों सितारा के कुछ सपोर्टर को लेके उनको बोलना, उनको हार्श वर्ड्स यूज़ करना, आ, फिर मैंने तुम लोगों के नाम रखे हुए हैं ऐसे वैसे, ये है वो है, इस तरह से करके बोलना। तो ये हेटरों के लिए इनका कभी भी सितारा का कोई भी रिश्तेदार पकड़ लो, कोई भी रिश्तेदार देख लो, सपोर्टर्स पे लाजमी रिएक्शन देने आते हैं अगर वो उनके रिएक्शन पे वो रिएक्शन पे रिएक्शन दे दें तो। लेकिन जो गंदी गालियां दे रहे होते हैं ना, उनको पता नहीं ये क्यों मतलब इग्नोर करते हैं, उनको कभी क्यों जवाब नहीं देते। ये सो, सोच से बालातर चीज़ है कि आखिर उनको क्यों इतना प्यार देते हैं। मोहब्बत ही हो गई ना कि उनको आप इस तरह ही नहीं करते। अगर दो लफ्ज़ आप मरियम और नौशीन के लिए बोल रही थी तो दो लफ्ज़ उस बहन को भी बता देती, वो जो बहन जिस जो थर्ड बहन आपकी चलो बनाई जा रही है उसको भी बोल देती कि बीबी तुम ये अल्फाज मेरी सास को या मेरी जो है <clears throat> नंद को क्यों बोलती हो, पटारा करके बोलती हो, जेड वाले लफ्ज़ से बोलती हो, खटारा बोलती हो, गंदा बोलती हो, तो दो लफ्ज़ उधर भी आप सुधार देती कि बहन ऐसे ऐसे जो है आ, तुम क्यों बोल रही हो। अच्छा, वो बंदी कह रही थी कि वो नौकरानी है, नज्जो की जो बेटी है सितारा के घर नौकरानी है, नौकरानी रखी हुई है, कोई एहसान की है अगर फर्नीचर दे रही है तो। देखें यहाँ पे इनका बनता था ना, खबरदार मेरी बेटी के बारे में ऐसे बोला तो कि वो नौकरानी है, वो अपनी फुफ्फो के घर है, वो दादों के पास है, नाना के पास है, अगर वो खिदमत कर रही है, उन्हें चाय की प्याली बना देती है, ये साथ साथ रहते हैं तो सितारा हमारा शुरू से ख्याल रखती है, नौकरानी क्यों बोला? तो ये अल्फाज इनके मुंह से निकल सकते थे, लेकिन ना बाबा ना, यहाँ पे तो इन्होंने ये बोलना होता है कि तुम लोगों को पैसे मिलते हैं इसलिए तुम लोग सपोर्ट में बोलते हो, जहाँ से पैसे मिलते हैं उसी स, उस बंदे को या बंदी को तुम लोग सपोर्ट करते हो। अच्छा, यहाँ पे जो है <clears throat> आ, मैं मतलब अब इस बंदी को क्या कहूँ, यही मेरे मेरे भी यही अल्फाज हैं कि भाई आप लोग जो है आ, इस तरह हेटरों को जवाब नहीं देते। अगर कोई सपोर्टर, अब देखो लॉजिकल वो अगर चीज़ें लेके आ रही हैं, जासिब सिस्टर लेके आई हैं कि भाई मेरा ओपिनियन ये है कि ये बंदी है कौन, जिसको मतनी ने भी जाके कहा था कि आपकी आवाज़ जो है पहले वाली लग रही है, मतलब बदली नहीं है, इस तरह का कोई कमेंट था। उसके बाद फिर बढ़ चढ़ के बददुआएँ देना, इस चीज़ों से फिर उन्होंने लॉजिक से बात की कि भाई हमने अंकल गुलाम मोहम्मद के बच्चों को अक्सर देखा है यूट्यूब पर, वो बहुत ज़्यादा हार्श वर्ड्स यूज़ करते हैं, बददुआएँ देते हैं, बुरा भला बोलते हैं। तो ये वाली जो है रिएक्शन इन लोगों के इधर कभी भी नहीं आए। ये बाबी नजो जो हैं इन्होंने कभी भी इन लोगों को नहीं रोका, इधर फ़ौरन से आ जाते हैं और कहते हैं कभी तुम तूने ऐसे बोला, तूने ऐसे बोला, तूने ऐसे बोला। <clears throat> अच्छा जी, यहाँ पे जो है बिया साहिबा जो हैं उसकी मैं बात करूँगी और आ, वो मेरे लाइफ में जो है सिस्टर्स काफ़ी बोल रही थी कि बिया ने जो है माफ़ी मांगी है सितारा से दोबारा। अच्छा जी, मैंने वो लाइव नहीं सुनी, मैं क्योंकि तबीयत ख़राब हो जाती है यार, मैं फिर टाइम भी इतना नहीं होता, नहीं सुनती। तो खैर बिया साहिबा ने जो है माफ़ी मांगी है और कहा है कि बड़ी बाजी जो थी वो थर्ड सिस्टर जिसको बोला जा रहा है उसकी सपोर्ट के लिए हमें स्पेशल बोला था कि ये अच्छी गालियाँ दे देती है मेरी माँ और बहन को, इसको लाजमी सपोर्ट करें। तो फिर काफ़ी आपस में जो हेटर ग्रुप था सितारा का वो चिढ़ सा गया कि भाई बहन तू तो जो है इस तरह से आ, हमें क्यों कह रही है कि इसको सपोर्ट कर, पहले तू प्रूफ दे, तेरे पास क्या क्या प्रूफ है, तू अपनी बहन के लिए जो बोलने के लिए आई है, हम यहाँ पे प्रमोशन करने थोड़ी बैठे हैं, तू कौन सा हमें लिंक लगाए जा रही है, हमारे लिंक लगा, उल्टा तू कह रही है कि तू उनके लिंक लगा। अच्छा ये लड़ाइयाँ बड़ी हुई थी इन लोगों की, बहुत लड़ाइयाँ हुई थी। ये बिया ने भी बोला था कि फिर मजबूरन मुझे लिंक लगाने पड़ते थे, ये लोग नहीं लगाते थे, और बड़ी तो लगाती ही नहीं थी, वो कहती थी कि भाई मैंने नहीं लगाने किसी के लिंक, बस तुम लोग एक दूसरे को सपोर्ट करो और आगे बढ़ो। तो थर्ड सिस्टर जिसको बोला जा रहा है उसके लिए बड़ी बाजी जो हैं उन्होंने रिक्वेस्ट की थी बिया साहिबा से कि इसको प्रमोट किया जाए, ये अच्छे तरीके से धोती हैं, धुलाई करती हैं, माँ को भी बिल्लो रानी करके अच्छे से गंदा बोलती है, सितारा को भी पटारा करके बोलती है, अच्छा सा बोलती है, तो तुम लोग इसको सपोर्ट करो। खैर ऐसी कौन सी ख़ास वजह थी जो वो कह रही थी कि इसको सपोर्ट करो। अच्छा जी, यहाँ पे मैं बात करूँगी पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ, फातिमा बरजाई हैं ते फातिमा भाभी जो हैं, दो दिन इनका व्लॉग नहीं आया और दो दिन बाद जो है जब इनका व्लॉग आया तो अफसुर्दा सी, तन तन्हा सी, कल्ली कल्ली सी है और झल्ली झल्ली सी लग रही थी ये लड़की। आखिर क्या बात है लड़कियों हैं, अगर ये मियाँ बीवी की लड़ाई का मामला है, क्योंकि उधर भी वो बंदा उदास सा बैठा है। कुछ लोग तो कहते हैं दो बाजियों के घर गए जो दो बहनें बनाई हुई हैं, लेकिन <laughs> लेकिन यहाँ पे जो है भाभी साहिबा भी परेशान नज़र आई हमें। और देखिए मैं इतना कहूँगी कि मियाँ बीवी की जो लड़ाई होती है या चिक चिक होती है ना, ये बात लिख के रख लो, याद रखो, मेरा तजर्बा भी है, हाँ समझ आई ना, मियाँ बीवी की लड़ाई की वजह से ना बेबरकती होती है, सारी दुनिया आपको छोड़ के भाग जाएगी, मियाँ बीवी साथ रहेंगे, ये याद रखना, अगर रिश्ता मजबूत है तो, अगर इन्वॉल्वमेंट इधर उधर नहीं है तो, आप लोग आपस में अगर मुखलिस हैं, पूरी दुनिया छोड़ देगी, औलाद भी छोड़ के चली जाती है, मियाँ बीवी साथ रहते हैं। तो ये याद रखें, बड़ी बरकत है मियाँ बीवी की मोहब्बत में, रिज़्क में भी बरकत होती है, उम्र में भी बरकत होती है, सेहत भी सही रहती है। ठीक है जी। तो यहाँ पे जो हमें नज़र आ रहा है, मुझे लग रहा है इन मियाँ बीवी की लड़ाई है जो कि नहीं होनी चाहिए थी। खैर इन्होंने थंबनेल ऐसा लगाया था कि पर्दे में रहने दो, पर्दा ना उठाओ। फिर बाद में मैंने जाके जब देखा तो वो फेस की बात हो रही थी, फेस रिवील कहती हैं कि मैं नहीं करूँगी, मैं बूढ़ी हो गई तो शायद कभी सोचूँ, जवानी में जो है मैं फेस रिवील नहीं करूँगी। तो मेरी बात सुने, मैं ना जब आपकी इतनी बड़ी प्यारी नेक कज़न जो हैं वो रिवील कर सकती हैं, तो आप तो बेचारी यहाँ पे पाकिस्तान में रहती हैं, तो वो तो मदीना में रह के उसने फेस रिवील कर दिया। तो उसने तो बाकायदा कहा था कि मैं बंदे के लिए करती थी, अपने हस्बैंड के लिए करती थी, तो उन्होंने रिवील कर दिया। तो एक और भी एक किचन वाली हैं बहन, मैं उनको देख रही थी, वो भी कह रही थी कि मैंने भी फेस रिवील कर दिया भाई, सारी जान छुटी झंझट से, मेरा ये काम है, मेरा ये बिज़नेस है, मैं अपने काम को बिज़नेस की तरह लेके चल रही हूँ, इसलिए जो मैंने अपना फेस रिवील कर दिया है, झंझट से आसानी हो गई सारा कुछ कि भाई तू वीडियो बना रही है, अच्छा मैं भाई मेरा फेस ना रिवील हो जाए भाई, इस तरह से। इससे बेहतर है कि अपना मैं अब आज़ादी से आराम से काम करूँगी, दुपट्टा ले लें, अच्छे से हिजाब करके रहें और अपना करते रहें, मतलब ऐसा तो कोई इशू नहीं है। हाँ, या तो ये होना कि आप प्रॉपर वो करती हैं, वो शराई शराई पर्दा जो होता है, शराई पर्दा तो वो जो होता है फिर वो देवर से भी पर्दा करना पड़ता है, गैर मर्द से भी पर्दा करना पड़ता है, बिल्कुल मतलब पर्दे में रहना होता है, तो आवाज़ भी पर्दे में रखनी होती है। तो कोई नहीं, अगर आपको लगे कि यार आप लोग सारे व्लॉगर हो, सब व्लॉगर हो, देखा नहीं एक दफ़ा आपका फेस थोड़ा सा रिवील हुआ तो फिर कितना हेटरों ने मजाक उड़ाया, अभी तक उठा उठा के वो फ़ोटो लगाते हैं, मजाक उड़ाते हैं, हुल्लड़बाजी करते हैं, फ़ौरन से पहले पर्दा फाश कर दिया उन्होंने। भाई गलती से अगर फेस रिवील हुआ है तो उन्होंने जो है हुल्लड़बाजी शुरू कर दी और उन्होंने इतनी फ़ोटो लगाई, इतनी रज रज के फ़ोटो लगाई। मैं बड़ी हैरान हुई कि यार देखो लोग मौके की तलाश में बैठे होते हैं यार, किसी का बंदा पर्दा ही रख लेता है, लेकिन इन्होंने पर्दा ना रखा। खैर यहाँ पे जो है हम बात करेंगे <clears throat> हाँ, बच्चे बच्चों बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं मियाँ बीवी की लड़ाई से। खैर फातिमा ने दो दिन बाद व्लॉग डाला है और सास और नंद का दिखाया, केक शेक काट रही थी, चाचा और फातिमा जो है साइड पे बैठे थे। चाचा बेचारा शादी करके भी अकेला बैठा है, चाचा ऐसी शादी का क्या करना। खैर बीना बाजी भी शादी करके वो भी कल्ली फिरी जा रही है। की किस तरह का रिवाज है भाई, किस तरह का रिवाज है आप लोग, मतलब मुझे समझ नहीं आ रही। चाचा अकबर जो हैं उन्होंने शादी की है, वो भी अकेले फिर रहे हैं, और बीना बाजी की काफ़ी टाइम पहले की शादी की हुई है, कई सालों से, तो वो भी अकेले फिरी जा रही होती है, उनका भी हस्बैंड सामने नहीं होता। तो खैर पता नहीं अब इनका क्या लॉजिक है, क्या चीज़ें हैं, अकेले अकेले फिरी जा रहे हैं। अच्छा जी, यहाँ पे जो है <clears throat> बाद में इन्होंने दिखाया साजिद सितारा और मांझी वगैरह भी केक काट रहे थे, वो भी दिखाया। उसके बाद घर की रूटीन थोड़ी सी दिखाई। फिर फातिमा ने कहा मैंने किसी को कहते सुना कि औरत को क्यों गलत बोलते हैं, हर एक की अपनी फील्ड है, किसी को कोठे वाली बोल देंगे, किसी को आर वाली गाली दे देंगे, किसी को क्या बोल देंगे, किसी को क्या बोल देंगे, लेकिन औरत को ही बुरा बोला जाता है। मतलब वो कहना चाह रही थी कि मर्द भी इस चीज़ में शामिल होते हैं, अगर कोठे वाली बोला जाता है तो उसमें मर्द जाए ही ना कि वो कोठे वाली कहलाए, समझ आ रही है ना। वहाँ पे मर्द को कोई नहीं बुरा कहता, हालांकि वहाँ पे जाते ही शरीफ लोग हैं, ये भी याद रखें। हैं जो दूसरे दिमाग के लोग होते हैं वो तो सहेली सुली बना के हैं या निकाह कर लेते हैं या फिर वो जी एफ बी एफ बना के ज़्यादा ना फिर ही जा रहे होते हैं लोगों के सामने। लेकिन जो शरीफ ज़्यादा अपने आप में ज़्यादा बनते हैं, असल में कोठे भी वही सजाते हैं, ये याद रखें। समझ आ रही है ना, ये बड़े बड़े जो हैं ना शरीफ ज़ादे वही कोठे सजाते हैं। तो बात यह है कि औरत को गंदा बोलते हैं लेकिन मर्द को गंदा कोई भी नहीं बोलता।
जब भी बात आती है औरत को ही बुरा बोला जाता है। तो खैर मेरी बहन, आप उदास ना हो, परेशान ना हो, ये दुनिया ही ऐसी है, ये दुनिया भी ऐसी है, क्या करें। हाँ हाँ, हर चीज़ में मर्द ही शामिल होता है औरत को गंदा करने में, लेकिन मर्द का नाम कोई भी नहीं लेता। खैर यहाँ पे उन्होंने कहा मुझे जॉब भी ऑफ़र हुई है लेकिन बच्चे हैं, मैं कैसे करूँ, आ, मैं शायद ना कर पाऊँ। देखिए आप अपने ब्लॉग की तरफ अच्छे से ध्यान दें। आप लोगों, मैं तो इतना कहूँगी, जब आप लोगों की वॉइस जा रही है वाईटी पे, जब आप लोग जो है व्लॉगर हैं, चार चौफेर कैमरे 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 ही कैमरे होते हैं, आप लोग रोटी खाने के लिए भी परेशान होते होंगे, चाय पीने के लिए परेशान होंगे, बाहर अंदर आपको सब्सक्राइबर कोई इस तरह का मिल जाता है जो व्लॉगर है और आपके अक्सर खाना खा रही हैं, दिलबर के साथ बैठी हैं, बच्चों के साथ बैठी हैं, तो वो फ़ोटो बना ले, फिर वीडियो बना ले, फिर आपको बताए बगैर। तो इससे बेहतर यही है मेरे ख्याल से, इसमें कोई बुराई नहीं है। जब आप साफ़ सुथरा काम करना चाह रहे हैं, कुकिंग करना चाह रहे हैं, फिर अच्छे तरीके से बिस्मिल्लाह पढ़ें, सुबह सुबह अपनी रूटीन दिखाएं और कुकिंग दिखाएं और सामने आके अच्छे से हिजाब करके भी आप अपना काम जारी रख सकते हैं। इसको बुरी, ये कोई बुरी बात नहीं है। अगर फिर पर्दा करना है तो फिर पर्दा तो आवाज़ का सबसे पहले है ना, कि गैर मर्द आपकी आवाज़ ना सुने। तो यहाँ पर तो ज़्यादातर तादाद ही व्यूवर्स की लेडीज़ की है, तो परेशान ना हो मेरी बहन, आप जो है इसमें कोई बुरा बुरी बुरी चीज़ नहीं है कि आपने बाल खोल के फिर ही जाना है या कुछ ऐसा करना है। एक दायरे में, एक दायरे, आप पाकिस्तान की इतनी प्यारी प्यारी सी व्लॉगर देख लें, और सऊदी अरब से हैं या और कंट्री से भी हैं, हिजाब किया होता है, बड़े प्यारे तरीके से आ रही होती हैं, खाने दिखा रही होती हैं, बच्चों की रूटीन दिखा रही होती हैं, टेंशन भी नहीं होती। अब आप लोगों के कोई तीस चालीस पचास कम अज़ कम व्लॉगर हैं, तो <clears throat> यार इनको गिनो तो सही, अच्छे खासे व्लॉगर निकलते हैं, एक एक घर के चार चार पाँच पाँच छः छः व्लॉगर हैं। अब देखो बीना का है, शाहरुख का है, नैना का है, डीडी का है, बीबी का है, अभी बाबर का और भी है, उसके बाद जो है स्मैरा का है, सितारा का है, साजिद का है, उसके बाद ये तो ये कितने हो गए, नौ नौ, चाचा अनवर दस, चाचा गुलाम मोहम्मद ग्यारह, ये तो सिर्फ इस घर की मैंने बात की है, और कितने हैं, और तो हैं ही बेइंतहा। नजमा का हो गया, फ़ारूक का हो गया, उसके बाद ये वकार, आमिर, निशबा, आप लोग शादियों पे मिसाल के तौर पर इकट्ठे होते हैं तो तो ये तो भाई ढेर लग जाएगा, ढेर। तो इससे बेहतर यही नहीं है कि आप लोग अपना जो है अच्छे से हिजाब करके अच्छे से जो है साफ़ सुथरे तरीके से अपना आएँ और करें, अच्छे से हिजाब कर लें, बाल नज़र ना आए, आप मतलब कर सकते हैं, अपने आप को कैश करवाएँ, फिर इस तरीके से साफ़ सुथरे तरीके से सामने आके आप जो बात करेंगी ना, वो लोगों के दिल को भी छू लेगी। खैर मेरा व्लॉग हो गया लंबा, तो मैं भी लम्बे पैना, तो ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो सब्सक्राइब करते, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़, bye bye, tata, good bye.